बायजूस के लिए मुसीबतों का समय चल रहा है, लेकिन कंपनी के CEO और को फाउंडर बायजू रवींद्रन ने अपने कर्मचारियों को जनवरी महीने की Salary दे दी है। इस बात की जानकारी बायजू रवींद्रन ने अपने कर्मचारियों को लिखे एक लेटर में दी है। रवींद्रन ने लिखा कि इस बार Salary देने के लिए संघर्ष पहले से भी बड़ा रहा और उन्होंने अपने Employees को Salary देने के लिए पहाड़ जैसी बड़ी मुसीबतों का सामना किया। लाइवमिंट की रिपोर्ट के मुताबिक बायजू के CEO बायजू रवींद्रन ने रविवार को ही कर्मचारियों को लिखे एक लेटर में कहा कि कंपनी ने वादे में दिए समय से पहले ही जनवरी के लिए उनकी Salary जमा कर दी है। बायजू अपनी ऑपरेशनल लागत को पूरा करने के लिए संघर्ष कर रही है और ऐसे में Employees की मंथली Salary के लिए साइन करना एक बड़ी बात हो सकती है, जिसे रवींद्रन ने अपने लेटर में जाहिर भी किया। रवींद्रन ने कर्मचारियों को लिखे एक पत्र में कहा कि मैं जानता हूं आपसे कहा गया था कि आपको सोमवार तक वेतन मिल जाएगा, लेकिन आपको सोमवार तक भी इंतजार नहीं करना पड़ा। मैं पेरोल के लिए महीनों से पहाड़ों पर घूम रहा हूं और इस बार ये सुनिश्चित करने के लिए संघर्ष और भी बड़ा था कि आपको वह मिले जिसके आप हकदार हैं। रवींद्रन ने पत्र में अपनी निजी चुनौतियों के बारे में भी विस्तार से लिखा। बायजू रवींद्रन ने लिखा कि दुनिया मेरे दैनिक संघर्षों के बारे में नियमित रूप से पढ़ती है, लेकिन मैं किसी दिन आपको अपने उन चमत्कारों के बारे में बताऊंगा जो हर महीने हो रहे हैं। मेरा मानना है कि समय के हर संघर्ष के साथ एक छिपा हुआ चमत्कार भी आता है, तो मुझको आगे बढ़ते रहना होगा। संकट में फंसी edtech कंपनी बायजू के सामने एक के बाद एक मुसीबतें आती जा रही हैं। तीन फरवरी 2024 को खबर आई कि कंपनी की अमेरिकी यूनिट बायजू अल्फा ने दिवालिया होने की याचिका दाखिल कर दी है। इससे एक दिन पहले ही निवेशकों ने बायजू के CEO बायजू रवींद्रन को बोर्ड से बाहर निकालने की कोशिश भी की। बायजू अल्फा एक दशमलव दो अरब डॉलर का कर्ज चुकाने में असफल रही। इसके चलते उसने दिवालियापन के लिए आवेदन भी दिया है।